Students, how are you? So we start your new question and the question is write all odd numbers between 20 and 50. Okay okay, आपसे क्या बोला गया है? 20 एंड 50 के नंबर्स के बीच सभी ऑड नंबर्स जितने भी हैं आपके वो आपको यहाँ नोट करना है। तो 20 आपका एक कैसा नंबर है? 20 आपका ऑड नंबर है या Even नंबर है? आपके Even नंबर कौन कौन से होते हैं? Zero two four six and eight ये आपके Even नंबर्स होते हैं। तो जिस नंबर का ending number zero two four six eight में से कोई भी होता है, वो आपका एक Even नंबर हो जाता है। और ऑड नंबर कौन कौन से होते हैं आपके? One three five seven nine okay तो जिन नंबर्स का एंडिंग नंबर इन किसी भी नंबर से मैच होता है तो वो आपका ऑड नंबर होता है। ओके तो आपको क्या ट्वेंटी टू फिफ्टी कौन से नंबर्स बताने हैं? ऑड नंबर्स बताने हैं आपको राइट तो ट्वेंटी आपका एक कैसा नंबर है? Even नंबर है तो इसको हम नोट नहीं करेंगे because इन दोनों के बिटवीन में, इस बीच में इन दोनों के बीच वाले नंबर्स को ऑड नंबर्स इन दोनों नंबर्स के बीच में जितने भी ऑड नंबर्स आते हैं वो नोट करने हैं। तो ट्वेंटी आपका कैसा है? ट्वेंटी आपका एक Even नंबर है तो आपको ऑड नंबर फिल करना है तो ट्वेंटी के बाद ट्वेंटी वन ट्वेंटी वन एक ऑड नंबर है। ट्वेंटी वन फिर ट्वेंटी टू छोड़ देंगे क्योंकि वो एक Even नंबर है। हर Even नंबर के बाद एक ऑड नंबर हर ऑड नंबर के बाद एक Even नंबर आता है। तो ट्वेंटी टू के आ, के बाद twenty three next twenty five next twenty seven next क्या होगा? Twenty nine okay next कौन सा नंबर होगा आपका? थर्टी वन ऐसे आपको कुछ नंबर्स मैंने अभी करके बताए हैं। आगे के नंबर्स आप खुद फिल करके देखें, ओके? तो आगे फिफ्टीन तक आपको करने हैं और फिफ्टी आप नोट नहीं करेंगे because वो कैसा नंबर है आपका? वो एक आपका Even नंबर है। तो लास्ट नंबर आपका फोर्टी नाइन होगा, ओके? तो थर्टी वन, फिर उसके बाद आपका थर्टी थ्री, फिर नेक्स्ट आपका कौन सा होगा? थर्टी फाइव, फिर थर्टी सेवन, ऐसे ही आगे के नंबर फिल करने हैं फोर्टी नाइन तक। ओके नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे हम। Write all even numbers between sixteen and nineteen sixty and ninety के बीच में जितने भी Even नंबर्स हैं, उन्हें आपको फिल करना है। सिक्सटी और नाइन्टी के बीच वाले आपको सभी Even नंबर्स नोट करने हैं। सिक्सटी और नाइन्टी को हम नोट नहीं करेंगे, उन सभी के बीच वाले, बिटवीन में बीच में, उन सभी के बीच वाले नंबर्स को नोट करेंगे। तो सिक्सटी के बाद कौन सा नंबर आता है? सिक्सटी वन, जो कि ये कैसा है? ऑड नंबर। तो हम सिक्सटी टू को नोट करेंगे। फ़र्स्ट नंबर आपका सिक्सटी टू होगा, फिर आपका सिक्सटी फोर होगा, नेक्स्ट आपका sixty six, then sixty eight. Sixty eight के बाद कौन सा नंबर आएगा आपका? सेवेंटी। फिर नेक्स्ट आपका सेवेंटी टू। ऐसे ही आपको आगे की फिल करने हैं। ओके, आप आगे की आप खुद फिल करेंगे, नाइन्टी तक करने हैं बिकॉज बिटवीन में पूछा है तो नाइन्टी आपका नोट नहीं किया जाएगा। मीन्स सबसे लास्ट नंबर आपका एट्टी एट होगा। ओके, तो ऐसे सेवेंटी टू, फिर सेवेंटी फोर, फिर आप सेवेंटी सिक्स, फिर उसके बाद सेवेंटी एट, ऐसे ही आगे के इवन नंबर्स आप खुद फिल करके देखेंगे। नाइन सिक्सटी और नाइन्टी के बीच वाले नंबर्स देखने हैं, सिक्सटी और नाइन्टी को नोट नहीं करना है। तो नाइन्टी लास्ट में आपका नोट नहीं होगा, एटी एट आपका लास्ट इवन नंबर होगा। ओके, तो ये टू क्वेश्चन आज मैंने कराए हैं, ये आपको खुद होमवर्क में करने हैं। Okay, take care, good bye.